नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। College Assistant Professor वाला G.K वाला जो पेपर है वो हो गया है और अब तक आपने अच्छे से दो तीन चार की से मिला भी लिया होगा। आरपीएससी फाइनल की जारी अब की बार की नहीं है, RAS के लिए तो हालांकि अगले दिन ही जारी कर दी थी। तो अब जो आपने मिलान किया है ना, उसमें कोई एक या दो क्वेश्चन का ही ऊपर नीचे होना है और लगभग वही रहना है जो स्कोर अभी आपका बन रहा है उसके आसपास ही लगभग रहना है। तो इस वीडियो में हम कुछ चीज़ों की चर्चा करेंगे, कुछ चीज़ों पर। जैसे एक तो मैंने यूट्यूब के ऊपर जो आर्थिक समीक्षा जो है वो करवाई थी, उसमें से RAS प्री एग्ज़ाम में अठारह क्वेश्चन आए थे और यहाँ पे जो है चौदह क्वेश्चन, चौदह या पंद्रह क्वेश्चन जो है लगभग मैंने उसमें नोट किए हैं। छः घंटे की एक क्लास है मैराथन क्लास, उसमें से चौदह परसेंट जो है वो आ गए हैं। और currentaffairs जो है वो करवाया था साल भर का, तो उसमें जो क्लास थे मैराथन, वो क्लास जो है वो थी अपनी लगभग ढाई तीन घंटे की और उसमें से भी पंद्रह सोलह परसेंट आ गए हैं। कुल मिलाकर पैंतीस परसेंट जो है हम देखेंगे कहाँ कहाँ से आए हैं, पूरे बाकायदा वीडियो वगैरह सब के सब। और पूरा कंटेंट यूट्यूब के ऊपर अवेलेबल है, निःशुल्क था, यूट्यूब पर सब कुछ निःशुल्क होता ही है वैसे ही। तो दस बारह घंटे की क्लास में से पैंतीस से ऊपर प्रश्न आए हैं, तो मुझे भी बड़ा सुकून मिला। होता क्या है देखो जैसे दोस्तों कि ये जो currentaffairs है, तो वैसे तो बहुत सारे गुरुजन पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, किताबें भी शानदार हैं। मैं भी कोई ये तो नहीं कोई घर से बनाते हैं, जैसे न्यूज़पेपर देख लिया, क्रोनोलॉजी, मूमल, ये प्रसिद्ध किताबें हैं यहाँ से। और उसके अलावा जैसे वो जो सुजस है, तो वहाँ से उससे बाहर कुछ जाता नहीं है, तो उन्हीं से नोट्स बनाते हैं। तो अब हालांकि currentaffairs पढ़ते हैं तो ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें होती है, बहुत ज़्यादा डीप, जैसे मान लो अब साहित्य अकादमी पुरस्कार है तो उसमें मीरा पुरस्कार है, उसके अलावा और भी वो सात आठ दस दिए रहते हैं। तो कई बार ये लगता है कि इस बार तो एक ही गलत नहीं करना है, तो सारे के सारे पुरस्कार रट लेते हैं और लास्ट में जाके मान लो जो मेन पूछा गया मीरा पुरस्कार या मान लो सूर्य मलमिश्रण पुरस्कार, वहाँ पे हम कन्फ्यूजन हो जाते हैं। तो हमारा काम ये रहता है गुरुजनों का कि हम हमारे अनुभव के आधार पे जो एग्ज़ाम्स को देखते रहते हैं, पीवाईक्यू देखते रहते हैं, तो उस हिसाब से क्या है कि कहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। भले एक आधा डीप के चक्कर में एक आधा नहीं बैठे उसमें से, मगर जो बेसिक जो प्रश्न है या जो मोटे मोटे जो प्रश्न है वो तो आराम से सही हो ही जाते हैं। फिर हम कितना स्कोर शेप रहेगा, आगे की तैयारी करें या नहीं करें, प्रश्न कहाँ से पुटअप हुए, तो इस प्रकार की हम चीज़ें देखेंगे। और ये जो पेपर बना था ना, ये ऐसा लग रहा है कि ये जो एशियाई खेल हुए थे तेईस सितंबर से आठ अक्टूबर, तो आठ अक्टूबर या नौ दस अक्टूबर के आसपास पेपर बना हुआ है।
उसके बाद की कोई घटना इसमें पूछी गई नहीं है। लास्ट जो घटनाएं हैं वो जो एशियाई खेल है ना, उसमें जो प्रदर्शन था कबड्डी टीम वाला, वो लेटेस्ट सवाल है इसमें। और एक क्या किया है इस पेपर में देखिए आप, अक्टूबर का जो है करंट अफेयर यानी कि सितंबर माह का, इसके नोट्स जो मैंने बनाए थे वो छः पेज के हैं, ये अवेलेबल है, yes guru ऐप पे मैंने डाउनलोड के लिए दिए थे। तो इसमें जो है ना, इन छः पेज में से छः पेज में से आठ क्वेश्चन पुटअप हुए हैं। कहने का मतलब उन्होंने जो पेपर करंट अफेयर का किसी को जिम्मेदारी दी है, किसी पेपर सेटर को, गुरुजन को, तो उन्होंने अक्टूबर वाला जो माह है ना, अक्टूबर का मतलब सितंबर की जो घटनाएं हैं, सितंबर माह की घटनाओं में से उन्होंने अधिकांश सवाल उठा लिए। सात आठ सवाल तो एक महीने से दे दिए, जबकि व्यवस्थित पेपर के लिए होना ये चाहिए कि सब जगह से कवर हो। फिर एक जो है अवनी लेखरा वाला, वो मई की घटना का है। एक उन्होंने दे दिया बहुत पुराना 2020 का, वो पंचायत चुनाव वाला। तो कुल मिलाकर 20 सवाल करंट अफेयर के आए हैं, 20 सवाल इकोनॉमिक सर्वे के आए हैं, 20 एक सवाल ही जियोग्राफी के आए हैं, 18-20 सवाल पॉलिटिकल के आए हैं, कला संस्कृति और इतिहास के भी वो 20 के लगभग आए हैं। इतिहास के वेटेज मैंने पहले भी कहा था कि कम ही रहना है, सात आठ सवाल, क्योंकि पीवाईक्यू अगर आप देखते हैं, पुराने जो क्वेश्चन जो पेपर चौदह वाला अठारह वाला वो सब देखते हैं, तकनीकी शिक्षा वगैरह, तो उससे क्या है अपने को पता लग जाता है। जो चार पेपर पहले हुए हैं ना, उनको अगर देखने से कि इस प्रकार का रह सकता है। अब हम थोड़ा सा देखते हैं, पहले तो हम ये देखेंगे कि जो क्वेश्चन जो है ना किस प्रकार से, जैसे देखिए पहले आपको ये एक पीडीएफ जो नोट्स है ये छः पेज के, इनको दिखाते हैं पहले आपको। जैसे ये है, आप थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट आपका लेंगे, आप बने रहिए। देखो ये ये मैंने करवाया था, यूट्यूब पे भी है, करंट अफेयर अक्टूबर माह सितंबर, ठीक है। तो ये रतन कुमार सांबरिया, हालांकि ऐसा नहीं मैं कह रहा कि केवल मैंने करवाया, ऐसा कुछ नहीं है, मगर इस छः पेज में से ये चीज़ें कवर हुई है। तो वो जो एक डेढ़ घंटे का वीडियो लगाया था लास्ट में, तो सीधा सीधा कई बार फ़ायदा मिल जाता है, ठीक है। उसके अलावा जैसे आप देखिए मिस अर्थ, ये चारों एक जगह ही दिए थे आपको याद रखने के लिए, प्रियन सेन। उसके अलावा हम बात करें तो जैसे ये ट्रिक भी बताई थी उसके पीछे कोफ्ता बांध और ये, तो ये कसीदाकारी बीकानेर। तो हालांकि उन्होंने यहाँ से न पूछ के यहाँ से पूछ लिया, वो पेपर बनाने वाले पर है, उनको पता है कि यहाँ पर तो विद्यार्थी तैयार कर रहा होगा, तो उस हिसाब से थोड़ा सा वो भी हटके करते हैं। अब ये जो तीन ट्रेनें हैं, ये वीडियो में अच्छे से बताया था कि उदयपुर, आप मान लीजिए उदयपुर घूमने गए हैं, फिर वहाँ से राजधानी की ओर आ रहे हैं, इस प्रकार से। उसके अलावा आप देखेंगे ये जैसे जो हाइड्रोजन नीति है उसमें 2000 के टी पी ऊर्जा का लक्ष्य 2030 तक। हालांकि 2030 तो काफ़ी चर्चा में भी रहा, क्योंकि वो जो राजस्थान जो 2030 तक का एक परिदृश्य के लिए भी प्रसिद्ध रहा था कि भी 2030 तक इतना इतना लक्ष्य रखा गया है। और उसके अलावा ये जो छठा पेज है इसमें से भी दो सवाल मिलते, एक तो ये देखो छठा राज्य वित्त आयोग, तो इसमें ठीक इसी प्रकार से क्वेश्चन था। अध्यक्ष प्रद्युमन सिंह है, सदस्य उसके अशोक लाहोटी है। तीसरा कथन था कि इसका गठन अप्रैल 2020 कर दिया था उन्होंने, और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ऐसे ही लिखा हुआ था, और अपना प्रतिवेदन राज्यपाल को दिया। तो वहाँ पे 20 वाला जो है वो गलत था और 21 होना चाहिए था। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन, और दो और है इसमें से। स्वर्ण खदान, तो ये अभी चर्चा में रही थी इसलिए बांसवाड़ा, वैसे तो ये जियोग्राफी में भी हो सकते हैं। एक ही जो नवा भारत क्षेत्र सम्मेलन है, हालांकि मैंने इसकी तारीख तो कहीं नहीं बताई थी। RAS परी में ये पूछा गया था कि कहाँ हुआ उदयपुर, और अब इसमें थोड़ा ये अनुमान लगाया जा सकता है कि भाई ये अगस्त के लगभग हुआ होगा, सितंबर, क्यों अक्टूबर, एक अक्टूबर को RAS परी का एग्जाम था तो उस हिसाब से। हालांकि इसकी तारीख जो है वो उसमें सुजस में तो दे रखी है सीधे सीधे मोटे तौर पे ही इक्कीस बाईस अगस्त, ठीक है। अब हम बात करते हैं करंट अफेयर में। जैसे ये एक बयासी पेज की पीडीएफ थी, ये कंप्लीट पूरा का पूरा मैंने करवाया था। दिसंबर वाले में से कुछ आया नहीं क्योंकि पेपर अक्टूबर का ही बन गया था। और अब कुछ थोड़ी सी फ़ोटोज और देखते हैं अपने क्लासेज की। एक चीज़ और थी, इकोनॉमिक जो सर्वे है उसमें एक जो पेज है, यानी वो वैसे जो सर्वे है वो थोड़ा बोरिंग भी लगता है विद्यार्थियों को, और तीन सौ साढ़े तीन सौ पेज की किताब है। तो मैंने उसके हस्तलिखित नोट्स तैयार किए इक्यावन पेज में। और जैसे सेवा क्षेत्र है ये तो सिर्फ एक या दो ही पेज में है, तो पेज नंबर पैंतालीस, चार क्वेश्चन इस एक पेज में से आए हैं। RAS परी में आए थे दो क्वेश्चन, एक तो प्रचलित मूल्यों पर यह आया था और एक ये सेवा क्षेत्र में व्यापार होटल ये आया था। और इसमें देखिए आप जो कॉलेज वाला, इसमें एक तो ये आया था, देखो राजस्थान फिल्म के लिए दो करोड़ रुपए का प्रोत्साहन सरकार देती है। उसके अलावा जो चार डिजिटाइजेशन वाले ज़िले हैं वो अजमेर, धौलपुर, जैसलमेर, सिरोही, चार ज़िले। ये मैंने पढ़ाया भी था, नोट्स में भी अपने आपको डाउनलोड के लिए भी पीडीएफ दे रखी थी। इसका ज़रूर थोड़ा सा वो लिया था आपसे, गुरु दक्षिणा पैंतालीस रुपये उसमें कर रखे थे। बाकी यूट्यूब के ऊपर ये क्लास जो निःशुल्क थी कि आप चाहो तो साथ साथ में नोट कर सकते हो, चाहो तो इसका प्रिंट निकाल सकते थे। स्टैंड अप इंडिया योजना का आया था, ये अनुसूचित जाति जनजाति इनके लिए है। तीन हो गया ना। और चौथा जन सूचना पोर्टल से संबंधित एक क्वेश्चन आया था। तो इस प्रकार से एक एक पेज से भी जो है वो चार चार क्वेश्चन पुटअप हुए हैं।
तो ये माँ सरस्वती का आशीर्वाद और आप लोगों का प्रेम और दुआएं हैं कि जो शॉर्ट मटेरियल करवाते हैं उसमें से भी इस प्रकार के जो क्वेश्चन है वो पुटअप हो जाते हैं। अब ये आप देखिए, जैसे ये क्लास थी, क्लास में ये 25% आरटी में, हालांकि कोई ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं है, सब जानते हैं आरटी में, परंतु इकोनॉमिक सर्वे के अंदर ये करवा रखा है। एक ये इकोनॉमिक सर्वे में देखो, मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक सुधार परिषद, ये सवाल आया था, एक थिंक टैंक के रूप में क्या है, तो उसमें चार ऑप्शन थे, तो C M retake, C M retake आपको ऐसे अच्छे से बताया था। उसके अलावा ये राजीव गांधी स्कॉलरशिप है, उसमें भी था कि पहले 200 अब 500 कर दिए हैं, खर्चा राज्य सरकार देगी, तो उसमें शायद दोनों ही कथन गलत हो सकते हैं। अब वो किस हिसाब से लेते हैं, क्योंकि तारीख वारीख उन्होंने कुछ पूछी नहीं, तो वो है। ये कृषि वाला है 28.50, वो वो एक क्वेश्चन था लास्ट वाला ऐसे कुछ, और ये 5.22, उसमें चक्रवृद्धि ब्याज का ऐसे कुछ पूछा हुआ था, 5.24 उसमें दे रखा है। और उसके अलावा जैसे ये है यहाँ पे अटल पेंशन कौन सा, ये जन सूचना पोर्टल का है, यहाँ पे जन सूचना पोर्टल ये हमने देख ही लिया था पहले, स्टैंड अप वाला हो ही गया। और ये अभी भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, अपने हालांकि ज़्यादा समय मिल नहीं पाया था, तो मैंने कहा था कि 40 नंबर का जो मैटर वो आपको कवर करवा रहे हैं। उसमें एक तो ये करंट अफेयर की मैराथन क्लास है, ये इकोनॉमिक सर्वे की मैराथन क्लास है, कुछ एक ये जो लास्ट के महीने थे अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, उनकी क्लास भी इसमें वीडियोस अपलोड किए थे। और ये देखिए जैसे मुख्यमंत्री वृद्धावस्था सम्मान पेंशन योजना 58 55, इस पर भी हमने जिक्र किया था कि अब हज़ार रुपये कर दिए हैं। वो ये मुख्य की बताया था कि पहले 750 थे, अब हज़ार रुपये न्यूनतम कर दिए मतलब सभी के। उसके अलावा जैसे ये उच्चतम न्यायालय वाला है, उच्च न्यायालय वाला है, तो ऑगस्टिन जॉर्ज मसीह है, ये हमने स्पष्ट कहा था कि न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत कर दिए गए हैं। तो क्वेश्चन में क्या था कि नवीनतम यानी सबसे पहले और नवीनतम, तो नवीनतम तो यही है मसीह है, तो ये एक ऑप्शन देखते हैं आप आराम से इसको कर सकते थे। उसके अलावा अटल भूजल, इस पर भी हमने अच्छे से जिक्र किया था कि विश्व बैंक उसका 50-50, ये तो सरल ही था वैसे, भूजल तो भूजल का बेहतर प्रबंधन ऑप्शन उसमें सरल था। ये कसीदा कार्य हमने पढ़ा था बीकानेर, और ये पिछवाई कला तो आप जानते ही हैं, तो पांचों अगर याद है तो आप उसमें अनुमान से कर सकते थे। बाकी ऑप्शन जो है वो भी थोड़े से गैप वाले थे, हालांकि जालोर थोड़ा कंफ्यूजन कर सकता था। ये जो एमएसएमई नीति है 2022 17 सितंबर, इस पर भी हमने जिक्र किया था। उसके अलावा वंदे भारत ट्रेन उदयपुर से जयपुर, हालांकि कई विद्यार्थी ये भी कह सकते हैं कि ऐसा नहीं कि केवल आ, आ, मैंने ही पढ़ा, ऐसा कुछ नहीं है, पढ़ाने के लिए और भी आ, सभी प्रयास करते हैं अच्छा, परंतु आ, हमने जो आप इस चैनल से जुड़े हुए हैं तो मेरा भी थोड़ा सा खुशी भी होती है और दायित्व भी बनता है कि बताएं कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन जो है पुटअप हुए हैं। स्वास्थ्य मित्र, हालांकि स्वास्थ्य मित्र एक ऑप्शन में था, तो उसमें प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और एक वो क्या था जनता क्लिनिक। तो स्वास्थ्य मित्र से आपको अनुमान लग जाता है कि ये तो वो स्वयंसेवी वो है, तो फिर आप जनता क्लिनिक पे जा सकते थे। और ये देखो जून वाला currentaffairs, इसमें अवनी लेखरा का बताया भी था कि वो चांगमान में जो वर्ल्ड शूटिंग हुई उसमें उसने रजत जीता, पॉइंट जीरो एक से चूक गई थी वो गोल्ड से, बाकी सब में उसका गोल्ड ही गोल्ड है अवनी का, तो यहाँ पे एक रजत था। तो ये क्वेश्चन जो थोड़ा सा स्पेशल। राजस्थान हस्तशिल्प नीति 2022, इसको भी हमने इको सर्वे में जो है वो पढ़ते समय किया था। ये currentaffairs में 2000 के टी पी 2030 ये क्लास अपने थी। ये क्लासेस वीडियो अवेलेबल है अभी भी, और आपका स्नेह है प्रेम currentaffairs के प्रति इसलिए मिलता है कि अपन कम मैटर में, कम मैटर में अच्छी चीज़ जो अच्छा मैटर जो है यानी आने लायक जो क्वेश्चन है वो कवर करवा देते हैं। अजमेर, धौलपुर, जैसलमेर, सिरोही, ये जो चार जिले हैं ये आ, क्या है डिजिटाइजेशन में है। जैसलमेर के ऊपर भी स्पेशल कहा था कि देखो जैसलमेर हम मानते हैं कि भी दौरों की धरती है पर इसमें आगे हैं। ये अध्यक्ष वाला ये हमने चर्चा कर ली दो सौ तैंतालीस, ये दो करोड़ वाला आपको बता ही दिया। प्रियन सेन ये पढ़ाते हुए है ही क्लास, जन सूचना पोर्टल का आ गया इसमें। उसके अलावा जैसे देखिए ये real estate regulate authority RERA गठन 2019, ये अपन ने उसमें किसमें है इको सर्वे में है ये। ये मनमोहन सिंह यादव currentaffairs में सूर्यमल मिशन पुरस्कार। और वैसे कहा भी था आपको कि एक तो डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री जी है, एक ये है, तो ऐसे। और ये रतन कुमार सांबरिया वाला वैसे तो इजी था, सब जगह दे रखा होता है। ये घुड़सवारी में हमने जिक्र किया था कि दिव्य कीर्ति सिंह ही एक ऐसा नाम है जो भी काफ़ी चर्चित है। तो हालांकि यहाँ से तो नहीं पूछा था, एशिया का पूछा दूसरे खेल का था, पर उसमें दिव्य कीर्ति सिंह। एक जैसे ये निधि शर्मा वाला है, निधि शर्मा, सुषमा, साक्षी, मुस्कान, ये भी करवाया था कि जो कबड्डी टीम में है चार, तो एक उन्होंने ऑप्शन हटा के दूसरा डाल दिया। और ये हो ही गया इस वाला। ये देखो चौदह जिले जो तेल और प्राकृतिक गैस, तो इसमें जो पेट्रोलिफेरस जो चार क्षेत्र है उसमें चौदह जिले आते हैं। अलग से भी लिखा, यहाँ लिखा फिर अलग से भी लिखा। और ये एमएसएमई नीति 2022, ये तो कई जगह हमने दे रखा है। ये अलग से यहाँ देखो इकोनॉमिक सर्वे का फोटो है ये कि चौदह जिले जो है वो है, चार बेसिन कौन कौन से वो भी हमने देखे थे, उनमें चौदह जिले कवर होते हैं। उसके अलावा ये वापस एमएसएमई का यहाँ पे सत्रह सितंबर 2022। और ये कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार मलयालम कवि सच्चिदानंद को, तो मैंने बताया भी था कि कन्हैयालाल जी हमारे सुजानगढ़ की धरती से बिलोंग करते हैं, गर्व की बात है। एक जिला एक उत्पाद इकोनॉमिक सर्वे में है, प्रत्येक जिले के निर्यात क्षमता वाले उत्पादों को पहली लाइन ये थी और उस उसको प्रोत्साहित करना, इसी प्रकार से हूबहू ऐसे लाइन थी। तो इकोनॉमिक सर्वे से उन्होंने सीधे क्वेश्चन उठाए हैं और अपन ने जो नोट्स में दिए हैं। इसमें देखो जैसे ये yes guru एप्लीकेशन है ना, इस पर अभी भी इस, ये टेस्ट सीरीज है, इकोनॉमिक सर्वे की टेस्ट सीरीज है, उनमें से क्वेश्चन भी यहाँ से पुटअप हुए हैं और यहीं पर हमने ये डाउनलोड के लिए भी दे रखी थी और विद्यार्थियों ने डाउनलोड किया भी था। अब हम वापस, तो ये हमने देखे लगभग 25-30 क्वेश्चन, 4-5 क्वेश्चन और भी हैं। तो ऐसे करके जो 40 थे 40 में से लगभग 35 जो क्वेश्चन है वो कवर हो गए। और पुनः मैं कह दूं कि ऐसा नहीं है कि केवल मैंने कर, कवर करवाए, किताबों में भी होते हैं, परंतु विद्यार्थियों के लिए कम समय में, मान लो अब छः घंटे की इकोनॉमिक सर्वे और छः घंटे का करंट अफेयर मान लो पूरे एक साल का, ठीक है, वो मैराथन क्लास, तो बारह घंटे में अपन पढ़ते हैं, उसको दो बार रिवीजन करते हैं और करते हैं, तो पंद्रह घंटे में अगर मान लो तीस क्वेश्चन अगर पुटअप भी हो जाते हैं तो भी अच्छा एक फ़ायदा जो अच्छी मदद जो मिल जाती है। अब बात आती है कितना स्कोर सेफ है, तो इसमें देखिए जो स्कोर की हम बात करते हैं इसमें, तो विद्यार्थियों के जो जिनसे डिस्कस हुआ, चर्चा हुई, कमेंट आए, मैसेज आए, तो जिन्होंने अच्छी तैयारी की है, लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, जो पिछली बार इंटरव्यू तक पहुंचे हैं और कुछ ऐसे हैं जो पूरी तरह से इसके ऊपर समर्पित थे, तो अधिकतम मेरे पास अभी तक मैसेज आया वो छत्तीस का आया कि उसके छत्तीस मार्क्स बन रहे हैं। आप और भी अपनी ईमानदारी से आप जो एप्लीकेशन पे नंबर दे रखे हैं व्हाट्सअप, उस पर कर देना मैसेज, इस वीडियो के नीचे कमेंट में भी करना। नंबर आपको पता ही होगा, आप जैसे जितने भी क्वेश्चन आपके सही हुए हैं ना, मान लीजिए आपके साठ क्वेश्चन सही हुए हैं तो उनके आधे कर दीजिए आपके तीस नंबर। मान लीजिए आपने क्वेश्चन किए बहत्तर, उसमें से छः गलत हो गए, छः गलत हो गए तो पीछे बच गए आपके छियासठ, ठीक है, छः गलत हो गए तो छियासठ बचे सही, छः गलत हुए तो दो और घटा दो तो पीछे बच गए चौंसठ, फिर उसके आधे कर दो कि बत्तीस, तो आप ऐसे बत्तीस मार्क्स लिख के कमेंट कर सकते हो। या फिर आपको ऐसे समझ में नहीं आए तो फिर आप जो है उसमें ऐसे भी लिख सकते हो कि इतने सही और इतने गलत, ऐसा करके भी आप लिख सकते हो, ठीक है। ये साफ तो दिख रहा है ना आपको ये कलर।
तो यहाँ पे स्कोर की बात जो है, उसके अलावा नॉर्मली जैसे और भी देखें तो 25 नंबर, 26, 27 नंबर, 28 नंबर ऐसे भी आ रहे हैं। और जो बिल्कुल बिना तैयारी के गए हैं तो फिर 15 नंबर, 18 नंबर ये क्यों ये है, क्योंकि यहाँ पे जो मामला है वो यहाँ पे जो मामला है ना वो थोड़ा सा पेचीदा भी तो बन रहा है ना। जैसे देखिए अभी हम बात करते हैं, इसमें थोड़ा खाली पेज कोई देख लेते हैं यहाँ जहाँ पे कुछ अपन पेन वेन चला सकें, ठीक है। अब जैसे देखो सेफ स्कोर की बात करें ना तो गत वर्ष के कुछ उदाहरण देखें तो एक दो उदाहरण ऐसे भी हैं जिनके पहले पेपर में तेरह चौदह नंबर आए और वो सिलेक्ट हुए। कुछ उदाहरण ऐसे भी हैं जिनके पहले पेपर में बत्तीस तैंतीस नंबर आए फिर भी वो रह गए एक नंबर दो नंबर से वेटिंग में। क्या कारण है? कारण ये है कि आप ये डायग्राम समझिए जैसे, और इसके ये चार भाग हैं, तो ये एक भाग अभी हुआ है पचास नंबर का, और पचास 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 एक सौ पचास नंबर का अभी जो, यानी अभी तो चौथा ही हिस्सा हुआ है, पिचहत्तर प्रतिशत हिस्सा तो अभी बाकी है। तो इसलिए यहाँ पे आप पचास में से मान लीजिए पच्चीस स्कोर कर रहे हैं, कोई तीस कर रहे हैं, कोई बीस कर रहे हैं। अब बीस पे आके आप टेंशन ले लें कि हम तो बाहर हो गए, तो ऐसा कतई नहीं है। तीस या पैंतीस करके आप अब थोड़े से सुस्त हो जाएं कि हम तो बहुत अच्छे स्कोर में हैं, सेलेक्ट होने वाली दौड़ में है, तो दौड़ में तो है हालांकि, परंतु अभी भी आपके लिए मेहनत का मैदान अभी खुला पड़ा है। अब जिनका एग्ज़ाम मार्च में ही है उनको समय थोड़ा कम है, जिनका अप्रैल और मई में है उनके लिए समय भी पर्याप्त है। तो आपके चाहे अभी यहाँ स्कोर कितना ही आ रहा हो, यहाँ कोई गारंटी नहीं है। क्यों गारंटी इसलिए नहीं है कि पचास का ही तो हुआ है, हालांकि अच्छे मार्क्स है, यहाँ पे आपने मेहनत की तो काम ज़रूर आएगी, मदद मिलेगी आपको, फ़ायदा होगा। और कई बार हो सकता है अगला पेपर किस प्रकार से क्या आए, इंटरव्यू में क्या रहे। अब इंटरव्यू में भी क्या करते हैं वो आठ नंबर नौ नंबर से लेके अठारह अठारह नंबर बीस नंबर तक देते हैं। अब किसी को मान लो दस नंबर दिए, किसी को बीस दिए तो बहुत होता है, दस नंबर का गैप तो बहुत होता है। परंतु आप ये मान के ना चलो कि भाई हमारे बीस आएंगे या हमें वो दस दे देंगे। अब वो किस्मत की बात है, क्या स्थितियाँ रहती है। आप बारह तेरह नंबर तो आप मान के चल ही सकते हो। एवरेज नंबर अगर देखें बारह तेरह कॉमन ही रहते हैं, बारह तेरह चौदह ग्यारह बारह तेरह, तो ये अगर रहते हैं और यहाँ पे आपका स्कोर अगर पच्चीस से तीस, जैसा मैंने पहले दिन कहा था, उन सब्जेक्ट में जो कि जैसे जो ये मानवीय की आर्ट वाले सब्जेक्ट है उनमें, तो उनमें ये एक संतोषजनक स्कोर है पच्चीस से तीस।
और अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हैं तो 25 के आसपास भी संतोषजनक है। जिन्होंने बहुत अच्छी मेहनत की है, और केवल मेहनत का ही नहीं है, इन पेपरों में क्या होता है कि कई बार एवरेज मेहनत होती है और परीक्षा हॉल में आप थोड़ा सा सही तरीके से काम कर जाते हैं और वो दिन आपका होता है, आपके अनुकूल होता है, तो बहुत अच्छा स्कोर चला जाता है। और कई कई बार मेहनत बहुत करते हैं पर उस दिन थोड़ी बहुत गड़बड़ हो जाती है, ओएमआर में दो तीन गलत भर गए, या मान लीजिए उस समय थोड़ा सा टिक दो पे कर रहे थे और दूसरे वाला किया और दो तीन ऐसे हुए कि वो गलत हो गए, तो ऐसा हो जाता है, तो दो तीन नंबर ऊपर नीचे हो जाते हैं। हालांकि पूरा एकदम पासा नहीं पलटता, कुछ वहाँ गलतियाँ होने से दो तीन का नुकसान हो जाता है, या फिर आप थोड़ी सी एक कलाकारी से पेपर करते हैं तो दो तीन का फ़ायदा हो जाता है। और बहुत बड़ा चमत्कार नहीं होता, चमत्कार तो मेहनत से ही होता है। मतलब आपने पढ़ाई की है, रिवीजन किया है, प्रॉपर तरीके से पढ़े हैं, तो उसका ही फ़ायदा मिलता है। तो मेरा अब आपसे ये कहना है कि किसी को भी हम दौड़ से बाहर नहीं रख सकते कि भाई आप दौड़ से बाहर हो गए, ऐसा कतई नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि एक एकदम तैयारी थी नहीं, अब सब्जेक्ट की भी नहीं है, तो तो अपने आप ही दौड़ से बाहर है। एक चीज़ और है इसमें, एक लाख नब्बे हज़ार के लगभग इसमें फॉर्म भरे गए थे, अखबार में आया था डाटा, और नब्बे हज़ार के आसपास एग्ज़ाम में बैठे हैं। उन नब्बे हज़ार में से आप ये मान के चलिए कि आधे तो ऐसे ही होंगे जिनके भी नेट क्वालिफाई नहीं है, वो जून वाला देंगे या इस उम्मीद से हैं कि हो जाएगी, तो उनमें भी थोड़ा सा ये है कि वो उनका नेट के ऊपर भी फोकस रहेगा, वो भी रहेगा कि नेट भी क्लियर करनी है। और दूसरा कि एक अच्छा स्कोर जिनका बन रहा है, जो तैयारी करके गए हैं प्रॉपर, बाकायदा पूरा सिलेबस पढ़ के गए हैं, करंट अफेयर भी पढ़ा है, भूगोल भी पढ़ी है, सब कुछ पढ़ के गए हैं और पेपर में वो 25-30 स्कोर ला रहे हैं, ऐसी संख्या मेरे ख्याल से बहुत कम है। कम का मतलब पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार विद्यार्थी होंगे, उससे ज़्यादा नहीं है। फिर सब्जेक्ट भी है, सब्जेक्ट भी तो बहुत है अभी, उसके अलावा फिर ये भी डेढ़ सौ नंबर का मैटर पड़ा है, फिर दोनों को मिला के इंटरव्यू में पहुंचेंगे, फिर इंटरव्यू का भी है, वहाँ भी एक एक दो दो नंबर का भी मायना रखेगा। तो यहाँ इतना ज़रूर है कि अगर आपका स्कोर इधर अच्छा है, उतना ही आपकी जो निर्भरता, इसके अलावा जो इसमें एक पार्ट और बन रहा है चौबीस नंबर का, जैसे वो पार्ट मान लो कि इसका भी याद हो गया ना एक तरह से, तो वो जो पार्ट है उस पर आपकी निर्भरता कम होती जाएगी जितना इधर ज़्यादा स्कोर होगा ना। जैसे हमारे साथी परिचित है, उनका पिछली बार पिछली बार सिलेक्शन हुआ हिस्ट्री से, तो उनके इस पेपर में इकतीस बत्तीस लगभग थे और हिस्ट्री में डेढ़ सौ में से पचास और साठ एक सौ दस के लगभग थे, और उसमें जो है इंटरव्यू में शायद चौदह या पंद्रह नंबर थे। तो इससे क्या हुआ, स्कोर मतलब इनका एक सौ छप्पन के आसपास है रैंक भी अच्छी थी, आठ नौ टॉप टेन में थे। तो इसमें और हिस्ट्री का जो है ना वो कट ऑफ रही थी 150। पॉलिटिकल में क्या था, पिचहत्तर नंबर जो है, पिचहत्तर नंबर से एंट्री कॉल हो गया था और फाइनल जो कट ऑफ है वो शायद एक सौ तेईस सौ इसके आसपास, 125 के आसपास रही है। तो देखो केवल इंटरव्यू कॉल होने से खुश होने वाली बात नहीं है, हालांकि ये अच्छी बात है कि इंटरव्यू कॉल हुआ, एक चरण तो पहुंचे, इंटरव्यू कॉल होगा तभी सिलेक्शन की उम्मीद बनेगी। तो इंटरव्यू कॉल हो जाता है आपका तो भी एकदम गारंटी नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो पिचहत्तर वाले का इंटरव्यू कॉल हो रहा है, फाइनल कट ऑफ में पचास पचास नंबर का अंतर आ रहा है, तो ये भी एक फैक्ट है, एक फैक्टर है, मायने रखता है ये चीज़ें। तो अब आपको पुनः मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आप बीस से ऊपर भी है तो भी आप यहाँ अच्छी मेहनत करके इस चीज़ को कवर कर सकते हैं। पच्चीस से तीस के बीच है तो आप मान के चलिए कि आप अच्छी स्थिति है आपकी, और तीस से ऊपर है तो आपने अच्छी तैयारी की है, पेपर का दिन आप पेपर आपने अच्छे तरीके से किया है, पेपर आपका अच्छा हुआ है। पैंतीस से ऊपर है तो बहुत शानदार स्कोर है, और चालीस वाले भी कोई है महाशय, चालीस का मतलब क्या हुआ कि अस्सी सवाल उनके सही है, वो भी माइनस करके, तो चालीस वाले भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि हो नहीं है, बिल्कुल कुछ हो सकते हैं, ये तो बहुत सर्वोच्च स्थिति वाले हैं, टॉपर हम इनको कह सकते हैं। परंतु टॉपर ये तभी बनेंगे जब इनका ये स्कोर भी अच्छा जाएगा और कुछ यहाँ पर भी वो अच्छा करेंगे। तो कुल मिलाकर ये आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जैसे एक दो तीन चौथा हिस्सा ये, और वैसे देखें तो ये चौथे से भी कम हिस्सा, यानी लगभग बीस परसेंट के आसपास अभी मामला है ये। तो इसलिए निराश नहीं होना है। एक तो कमेंट करके अपने नंबर बताना ताकि दूसरे विद्यार्थी भी देख सकें कि इस इस प्रकार से आ रहे हैं, ये स्कोर है। और दूसरा कि अभी आप एक दिन दो दिन आराम कर लिया होगा, वापस से कमर कस लीजिए और सब्जेक्ट को पढ़िए। सब्जेक्ट में आप पी वाई क्यू ज़रूर देखें। पी वाई क्यू मतलब जो आए हुए क्वेश्चन है ना आपके सब्जेक्ट में तीन या चार भर्तियों में, उनसे आपको अनुमान लगेगा कि इस इस पार्ट से इतने इतने सवाल पूछे जा रहे हैं और इस प्रकार के पूछे जा रहे हैं। तो ट्रेंड जो है वो बदला नहीं है। पेपर का लेवल कैसा था वो भी हम चर्चा कर लें कि कठिन था या बहुत कठिन था। तो देखो हम इसको बहुत कठिन तो इसको नहीं कह सकते, वो इसलिए नहीं कह सकते कि कुछ एक सवाल तो काफ़ी सरल या मीडियम थे, और दूसरा कि currentaffairs और इकोनॉमिक सर्वे हैं, तो एक टाइम तो ऐसा था कि जब लोगों को पता ही नहीं था, संसाधन उपलब्ध नहीं थे। अब इकोनॉमिक सर्वे की पीडीएफ आती है, उसके प्रिंट आउट खूब उपलब्ध है, यूट्यूब पे गुरुजन करवाते हैं, currentaffairs खूब करवाते हैं। तो इन सब चीज़ों से भी जो संसाधन अवेलेबल हुए हैं विद्यार्थियों तक, उनके घर बैठे सफ़र में अपने रज़ाई में बैठे अगर वो पढ़ पा रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, तो भले सारे नहीं पढ़े, भले ही मान लो अब कोई वीडियो है मान लो उसको पचास हज़ार लोगों ने देखा, इसका मतलब आप ये नहीं, ये मत मानिए कि पचास हज़ार ने उसको पढ़ लिया, कंठस्थ कर लिया, खोलते हैं देखते हैं कि चलो बाद में देखेंगे, पर पचास हज़ार व्यू आ रहे हैं उस पर, तो ये मान के चलो कि कम से कम पाँच सौ विद्यार्थियों ने अगर उसको अच्छे से पढ़ा है, रटा है, तो भी वो अच्छे नंबर ला रहे हैं ना। तो संसाधन सुविधाएं थोड़ी बढ़ने से चीज़ें तो थोड़ी सी कंपटीशन तो बढ़ाई है बाकायदा, और पोस्ट भी ज़्यादा होने का मतलब ये नहीं है कि मेरिट में कोई बहुत फ़र्क आएगा, क्योंकि पॉइंटों के कट ऑफ के आसपास भीड़ ज़्यादा रहती है, आपको पता है। तो पोस्ट अच्छी होने से भी कंपटीशन बढ़ा है कि रुझान बढ़ा है कि इस बार पोस्ट अच्छी आई है। और जो सिलेक्टेड है, सक्सेस लोग हैं, वो अपनी रणनीति बताते हैं, तो उससे भी थोड़ा सा एक एक प्रॉपर तरीके से आम विद्यार्थी भी तैयारी कर पाता है। तो निश्चित रूप से कंपटीशन तो बढ़ा ही है, परंतु तैयारी करते हैं तो उनका सिलेक्शन होता ही है। ऐसा नहीं कि पोस्ट खाली रह जाएगी, ऐसा नहीं है। नहीं वो आपका इंतज़ार करेगी पोस्ट कि भाई आप पढ़ लो पढ़ लो, आपका वेट कर रहे हैं। तो समय आपको निकालना है, समय आपको निकालना है, सही तरीके से तैयारी करनी है प्रॉपर तरीके से। और पेपर का जो लेवल है उसको हम कठिन कह सकते हैं, बहुत कठिन न कह के कठिन कह सकते हैं। और यहाँ पर होता क्या है कि विद्यार्थी 10-12 तो खाली छोड़ेगा ही, उसको लगता है कि गलत हो सकते हैं, नहीं छोड़ते हैं तो फिर वो ज़्यादा गलत चले जाते हैं। और दूसरी चीज़ कि जो ज़्यादा तैयारी करके जाते हैं तो वो ज़्यादा रिस्क नहीं लेते कि फालतू गलत हो जाएंगे। कम तैयारी करके जाते हैं, पूरे के पूरे करके आते हैं तो नेगेटिव हो जाते हैं। तो ऐसा करके ऑप्शन भी कई क्लोज थे, दो दो तीन तीन ऑप्शन ऐसे थे, चारों ही ऑप्शन ऐसे तो पॉइंटों में फ़र्क था। जैसे वो डायनासोर वाला देख लो, चाहे आप वो जिले वाले देख लो, तो वहाँ पर विद्यार्थी जो है कन्फ्यूज़न जो है हुआ है निश्चित रूप से। तो इसलिए मेरे विचार से तो 35 प्लस स्कोर है वो हाईएस्ट स्कोर है, टॉप स्कोर है। और काफ़ी चीज़ों की हमने चर्चा कर ली है। अब आप इस पेपर को तो अब लगभग रख दीजिए, ठीक है। आरपीएससी की किया है उस दिन एक बार और निकाल लेना, ओएमआर भी सेफ रखना, उस निर्देश में लिखा हुआ है। और अब आप सब्जेक्ट वाले पेपर में जो है वो जुट जाइए। RAS का भी कुछ विद्यार्थी हो सकता है जो RAS मेंस भी दे रहे हो, उसमें भी बात चल रही है कि वो आगे जाएगा, संघर्ष कर रहे हैं। अब यहाँ हो जाता है तो एक अलग स्थिति, आगे जाता है तो कुछ विद्यार्थी RAS की तरफ भी मुड़ जाएंगे, कुछ उधर मुड़ जाएंगे, अलग अलग स्थितियाँ देखो क्या होता है। तो ये थी अपनी चर्चा, और आप लोग कमेंट करके भी बताइएगा कि आपने वो जो क्लासेस थी अपनी मैराथन वो आपने देखी थी क्या पहले, और आपको निश्चित रूप से वहाँ से कुछ क्वेश्चन पुटअप हुए तो फ़ायदा हुआ होगा। और बने रहिए चैनल पे, शुभकामनाएं, धन्यवाद।